हेमवती नंदन बहुगुणा माह विद्याले में आज होने वाली सांस्कृतिक कारिकरम स्थगित किये जाने से छात्र संग नाराज हो गया इसके बार माह विद्याले के छात्र संग ने धरना प्रदर्शन किया खबर खटीमा जनपत उधम सिंग नगर की है जहां हेमवती नंदन बहुगुणा माह विद्याले में सांस्कृतिक कारिकरम को इस्थगित करने से नाराज छात्र संग ने जुठ होकर प्रदर्शन किया चात्र संग ने गुसा जाहिर करते हुए बताया कि सारी तयारवा पूरी हो जाने के बाद अचानक प्रोग्राम को इस्थगित किया गया मौके पर पहुचे खटीमा उद्जिला धिकारी रविंद्र सिंग विष्ट ने इस मामले में धरना प्रदशन को गैर ज़रूरी ठहराया उन्होंने धरने पर बैठे चात्रों पर कानुनी कारवाई की बाद भी कही ऑक पर्चार जी दिव्यांग विकाहत नों आपको यह बिजवा देंगे हैं कह सी को लें उनको टार्गेट किया जा रहा है ये जो कोरोना काल के उनके उसको चलते हैं अब आपके पास सरकारी रिकॉर्ड आपके हो जाता तो जर्म माना जाता है देंके इंके दूरा एक जो रइस्टर है जिसमें पेमेंट रजीश्टर है वह खो गया गया था उन्हें इस के लिए बेज़ा था परचार जी को लिखे दिया था लेकिन उनसे उनने नहीं कराई इस चीज की जिस कारण उन पे इतना दबाव बना जा रहा है कि आप इतना घुटाला है यह उनको हर चीज में प्रैसर में लिया जा रहा है और वही दबाव बनाते वह बाहर के कुछ ऐसे लोग भी है मैं कहना तो नाम तो नहीं लेन आप भी आज भी आप इस अभी द्रकात करूंगा कि माविध्याले में जो इस महाविध्याले के बच्चों के सही है और जहां मावीद्याले च्छातरसंग्ण चुनके बेजा गया है उनके डिसीजनों का सम्मान और बाहर से किलप्या करके सरकार का दवाव ना बनाते सब्सक्राइब करें और यहां पर अभी कुछ दिनों के बाद में प्रिक्षा भी हने वारी है और हमारे प्रिंस्पल जो जो किसी मेंटिंग के सिल्जले में गए हुए देख रहे हैं तो इनका दर्णा प्रसेश जायज नहीं है इंको समझाने की कोशिश किया देखते हैं किस दिर में समझ जाएंगे और उनको बताएंगे पर नियम के अदना अवसार काम करें इसका अधान के किलाब कारपाई की सो आप देख रहे हैं डखल न्यूज